नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको लास्ट की दो वीडियो से मैं सूर्य का मेष लगन के विभिन्न भावों में फल बता, एक में बताया था मैंने पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे भाव में क्या फल होगा, फिर बताया था पांचवें, छठे, सातवें और आठवें भाव में सूर्य का अगर मेष लगन की कुंडली में सूर्य हो तो क्या फल। आज हम उसके आगे के भावों की चर्चा करेंगे कि यदि नौवें, दसवें और ग्यारहवें या बारहवें अगर सूर्य हो तो वो किस तरह के फल प्रदान करे। तो इसको शुरू करते हैं, मैं इसको शेयर कर देता हूं आपको। सूर्य अगर नवे भाव में हो, अब नाइन्थ हाउस में सूर्य, सूर्य क्या है? सूर्य पहले तो क्रूर ग्रह है, अशुभ ग्रह है, हालांकि मित्र राशि में है, क्योंकि बृहस्पति की राशि है तो मित्र राशि में है। और सूर्य क्या है? पंचमेश है। पंचमेश भाग्य भाव में गया, बड़ा अच्छा है। पंचमेश भाग्य में भाव में गया है तो भाग्य की वृद्धि होगी, पिता के साथ संबंध अच्छे बनेंगे, आप विदेश घूम सकते हैं, आप धार्मिक तीर्थ यात्राएं कर सकते हैं, क्योंकि पंचमेश नवम भाव में गया, एक त्रिकोण का स्वामी दूसरे त्रिकोण में गया है तो ये अच्छा है। अब यहाँ स्थित होके इसकी दृष्टि होगी तीसरे, जो सूर्य की सातवीं दृष्टि होती है वो थर्ड हाउस को। थर्ड हाउस किसका होता है? तो पराक्रम का होता है, भाई बहनों का होता है, छोटे भाई बहनों का, बल का होता है, आपके अधीनस्थ कार्य करने वाले कर्मचारियों का होता है, खेलकूद का होता है, शिल्पकला का होता है। तो जब यहाँ पर दृष्टि पड़ेगी सूर्य इस भाव पे, तो इस भाव के कारकत्वों में हानि आएगी, क्योंकि अशुभ ग्रह की दृष्टि अशुभ बताई थी, तो यहाँ पर हमको नहीं लेना है कि वो पंचमेश की दृष्टि है। तो उस केस में आपके अधीनस्थ कर्मचारियों से आपका झगड़ा हो सकता है, आपका मन मुटाव हो सकता है, आपके छोटे भाई बहनों से आपका झगड़ा हो सकता है, या सूर्य की दृष्टि यहाँ पर हो और मंगल भी पीड़ित हो तो हो सकता है कि आपके छोटे भाई बहन हो ही ना, ये चीज भी हो सकती है। तो इसका भी आपको ध्यान रखना अत्यंत आवश्यक। अब यही सूर्य अगर दसवें भाव में आ जाए, दसवें भाव में सूर्य आ गया, तो यहाँ पर दसवें भाव में आप जानते हैं कि सूर्य मंगल दिग्बली हो, सूर्य को यहाँ पे दिग्बल प्राप्ति होती है और सूर्य यहाँ पे बहुत बली हो जाता है दसवें भाव में। केंद्र में आ गया है, त्रिकोण का स्वामी है, केंद्र में बैठा है तो बहुत अच्छा है। त्रिकोण का स्वामी और केंद्र में बैठे तो उसका लिए अच्छा है, तो कर्म की कर्म अच्छा होगा, प्रोफेशन अच्छा होगा, आपको प्रमोशन मिल सकता है, आपका अच्छा नाम हो सकता है, यश हो सकता है, जो भी काम आप स्टार्ट करें उसमें आपको सफलता मिल सकती है, क्योंकि त्रिकोण का स्वामी है और वो केंद्र में बैठा है, तो ये बहुत अच्छा है। सूर्य इस भाव में बैठ के चौथे भाव पे दृष्टि देगा। चौथे भाव पे दृष्टि देने का अर्थ हुआ कि चौथा भाव से संबंधित जो चीजें हैं उनके अंदर थोड़ी हानि। चौथे भाव से संबंधित चीजें हैं, माता का सुख है, प्रॉपर्टी में कुछ आपके क्लेश हो सकता है, माता के सुख में कमी आ सकती है, मानसिक शांति में कमी आ सकती है, घर से दूर जाना पड़ सकता है, चाहे वो नौकरी के लिए हो, चाहे वो आपको वैसे ही दूर जाना हो, लेकिन घर से दूर जाना पड़ सकता है, क्योंकि ये सूर्य का प्रभाव जिस भाव पे होता है उस भाव से वो सेपरेट करने की कोशिश करता है, और वो खुदा ना खास्ता एक राहु या शनि का प्रभाव भी हो जाए तो फिर तो यह निश्चित रूप से बात हो जाती है। तो सूर्य का दसवें भाव पे यह असर पड़ा। सूर्य अगर ग्यारहवें भाव में चला जाए तो पंचमेश होके लाभ भाव में गया है। लाभ भाव वृद्धि का भाव, यानी पंचम भाव की वृद्धि होगी, विवेक की वृद्धि होगी, बुद्धि की वृद्धि होगी, हायर एजुकेशन की वृद्धि होगी, ये तो इसमें कोई सोचने की बात ही नहीं है। और लाभ भाव में होके ये अपने ही भाव को देखेगा, अपने ही भाव को देखेगा तो अपना भाव मजबूत करेगा, क्योंकि पांचवें भाव को देखेगा लाभ भाव में बैठ के ये, और अपना भाव, जो भी ग्रह अपने भाव को देखते हैं या जो ग्रह अपने भाव में युत होते हैं वो भाव बहुत मजबूत हो जाता है, ये हम सब जानते हैं। तो जब अपने भाव को देखेगा तो संतान का सुख प्राप्त हो सकता है, विवेक, एजुकेशन, बुद्धि इनकी कम बड़ी बढ़ सकती है, हायर एजुकेशन में आपकी वृद्धि होगी। प्रेम प्रसंग अगर आपका है तो वो भी आपका सफल होगा। शेयर मार्केट में अगर आप पैसा लगाना चाहते हैं तो वो भी इन्वेस्टमेंट आपका सही होगा, क्योंकि सूर्य की नजर अपने ही भाव पे है, अपने भाव की हानि वो नहीं करेगा, अपने भाव की वृद्धि करेगा। तो अशुभ ग्रह चाहे अपने ही भाव को देखेंगे तब भी वो अपने भाव की हानि नहीं करेगा। सूर्य अगर बारहवें भाव, यहाँ पे देख, बारहवें भाव में जाने से दो चीज, एक तो पांचवें भाव का स्वामी बारहवें भाव में गया, पंचमेश का बारहवें भाव में जाना अच्छा नहीं, क्योंकि कोई भी भाव के स्वामी का किसी भी भाव, छठे, आठवें या बारहवें भाव में जाने से उस भाव की हानि। तो सीधी सी बात है, क्योंकि ये बारहवें भाव में चला गया है तो पंचम भाव के कारकत्वों की हानि होगी। पंचम भाव के कारकत्व क्या है? विवेक है, बुद्धि है, हायर एजुकेशन है, संतान है, शेयर मार्केट है, आपका बड़ा बिजनेस है, उसके लिए भी पंचम भाव को देखा जाता है, बड़ा व्यापार। तो इन सब में, इन सब के कारकत्वों में ये हानि कर सकता है, हायर एजुकेशन में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, संतान में समस्या क्रिएट कर सकता है, क्योंकि सूर्य बारहवें भाव में हो तो उस बारहवें भाव में बैठ के वो बारहवें भाव की हानि करेगा। पंचमेश चूंकि बारहवें भाव में गया है तो विवेक की हानि होगी, बुद्धि की हानि होगी, व्यवहार आपकी हायर एजुकेशन में प्रॉब्लम हो सकती है, संतान से समस्या हो सकती है, शेयर मार्केट में अगर आपने पैसा लगाया है तो उसके अंदर समस्या। इसके साथ ही सूर्य बारहवें भाव में बैठा है तो उसकी दृष्टि पड़ती है छठे भाव, तो छठा भाव होता है रोग ऋण का भाव, शत्रु का भाव, कोर्ट केसेस का भाव। तो ये सब प्रॉब्लम भी हो सकती है। आपका रोग बढ़ सकता है, ऋण बढ़ सकता है, आपको ऋण लेना पड़ सकता है, शत्रुता आपकी बढ़ सकती है, आपके शत्रु हो सकते हैं, चाहे वो आपके जॉब में हो चाहे आपके निजी जीवन में हो, उस तरह की प्रॉब्लम आपको होनी शुरू हो जाएगी। अगर आपका कोर्ट केस वगैरह चल रहा है तो उसमें आपकी हार हो सकती है। तो बारहवें भाव में सूर्य बैठने से ये परेशानी क्रिएट करेगा। तो ये थे सूर्य के नवे भाव से लेके और बारहवें भाव तक के फल। आशा करता हूं आपको समझ आए होंगे, और समझ आए हो तो काइंडली लाइक जरूर कीजिएगा। इसके अलावा हम astrology, एडवांस astrology भी क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं जुलाई के महीने से। जो लोग इंटरेस्टेड हों वो दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।